मेरा नाम अनुज डाल है, मैं हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट से हूँ और मेरी RAS तीसरा अटैम्प्ट था 2021। मेरी 2016 के अटैम्प्ट में पाँच सौ पचानवे रैंक थी, 2018 के अटैम्प्ट में मेरी 97 रैंक थी और 2021 के अटैम्प्ट में मेरी सेवेंटी फोर्थ रैंक है। तो जब मैं क्वालिफिकेशन की बात करूँ तो मैं हनुमानगढ़ में पढ़ा हुआ हूँ, हिंदी मीडियम से हूँ, दसवीं बारहवीं में फर्स्ट डिवीज़न है। उसके बाद क्या है कि उस टाइम 2008 की बात, 7-8 की बात है कि जो मैथ्स और साइंस पीसीएम से जो पास आउट होता था उसमें एक पूरी सोसाइटी जो है आपको धक्का देती थी इंजीनियरिंग की तरफ। तो इंजीनियरिंग करवाना न कि आपका पैशन था, बल्कि एक स्टेटस सिंबल भी था कि लड़का कहाँ से इंजीनियरिंग कर रहा है, जयपुर से इंजीनियरिंग कर रहा है, कौन से प्राइवेट कॉलेज से। तो यूँ था कि प्राइवेट कॉलेज से इंजीनियरिंग कर रहे हो या मतलब इंजीनियरिंग कर रहे हो तो आपको सोसाइटी में एक अच्छी नज़र से देखा जाता था। 2007-8 में जब हम पास आउट हुए तब तो स्थिति बेहद खराब थी। तो अब इसी मतलब भाव में हम 2007-8 में इंजीनियरिंग करने जयपुर आ गए। तो सात, अब सभी के परिवार मिडिल क्लास फैमिली में ये होता है कि आप बारहवीं तक माता पिता के रेंज में रहते हो, बहुत कंट्रोल और डिसिप्लिन रहते हो। और सात के बाद जब इंजीनियरिंग करने जयपुर आए तो वो जैसे एकदम जयपुर की रंगों फिजाओं में जैसे एकदम बिखर जाता है ना, <laughs> तो उस उस चक्कर में बारहवीं के बाद जब इंजीनियरिंग में एडमिशन हुआ तो जयपुर की जो फिजाएँ और इंजीनियरिंग कॉलेज तो उसमें ऐसे बिखरे कि फर्स्ट सेमेस्टर से बैक लगनी शुरू हुई। और बैक भी ऐसे कि क्योंकि हिंदी मीडियम से था और इंजीनियरिंग की पढ़ाई इंग्लिश में होती है, तो फर्स्ट सेमेस्टर में क्या है, इंग्लिश सब्जेक्ट था तो वो हमारी मैडम हिंदी बोलती नहीं थी, वो इंग्लिश में ही बात करती थी। तो उन मैडम का एक पीपीटी प्रेजेंटेशन था फर्स्ट सेमेस्टर में, तो मैं जैसे तैसे करके छह महीने उनको टालता रहा। मैंने कहा मैम कल दूंगा परसों दूंगा, क्योंकि उनके सामने आपको इंग्लिश में प्रेजेंट करना है। तो मैं, मेरी ये स्थिति थी, मैंने कहा फेल होना मंजूर है, इसके सामने प्रेजेंटेशन नहीं दूंगा। <laughs> और मैं लिटरली फेल हुआ, सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंटेशन नहीं देने की वजह से। मैंने मैं, मैं, मुझसे बोला नहीं जा रहा, मैं आज बना के नहीं लाया, मैम पेट में दर्द है, मैम बुखार हो गया। क्योंकि क्या कॉन्फिडेंस लेवल इतना लो था कि आपको जो लिखी हुई इंग्लिश में लिखी हुई चीज भी इंग्लिश में पढ़ने में नहीं आती, इतना लेस कॉन्फिडेंट था। तो फर्स्ट सेमेस्टर में जैसे तैसे करके निकले, फिर second semester, third semester, third semester तक आते आते यूं बिल्कुल ही बिखर गए थे। पूरे सेमेस्टर में बैक थी। बैक का मतलब छह सब्जेक्ट होते हैं, छह के छह सब्जेक्ट में बैक। चौथा सेमेस्टर आया, चौथे में छह सब्जेक्ट, छह में से पांच में बैक।
छठा सेमेस्टर पूरा सेमेस्टर बैक, सातवां सेमेस्टर तीन पता नहीं चार सब्जेक्ट, इतनी बैक इकट्ठी हो गई थी कि मैं एक एक डेढ़ डेढ़ महीने एग्ज़ाम देता था। मतलब जैसे आप पहले सेमेस्टर के दे रहे हो, फिर तीसरे के बैक के एग्ज़ाम दे रहे हो, फिर पांचवें के दे रहे हो, फिर सातवें के दे रहे हो, तो मेरे एक एक डेढ़ डेढ़ महीने एग्ज़ाम चलते थे। और वो एग्ज़ाम दे दे के इतना बोर हो गया कि अब एक स्थिति आती है कि आपके घर वालों को भी पता चल जाता है कि यार इसके बस की तो नहीं है ये इंजीनियरिंग करनी। तो, तो मेरे पिताजी ने पूछा कि बेटा हो जाएगी क्या? मैंने कहा ये तो नहीं होगी। <laughs> तो फिर उन्होंने कहा कि अच्छा बेटा सामान खुद पैक करके घर आ जाओगे या किसी को भेजे यहाँ से। तो फिर क्या हुआ, घर वालों ने मेरे अंकल के लड़के को भेजा, उन्होंने मेरा सामान पैक किया जयपुर से और मेरे को घर ले गए। जब मैं 2012 में घर पहुँचा था तो मेरे हिस्से में 22 या 23 बैग तो ड्यू चल रही थी। मतलब इंजीनियरिंग में 48 सब्जेक्ट्स होते हैं, छह सब्जेक्ट का एक सेमेस्टर होता है, तो छः आठ अड़तालीस अड़तालीस सब्जेक्ट होते हैं, जिसमें बीस बाईस की बैग चल रही थी। तो जैसे तैसे करके लटक लटक के घर से एग्जाम देने आते, कभी एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भरे जाते, यूँ करते करते और 2015-16 के सेशन में बीटेक पास हुई। क्योंकि घर वाले थोड़े बिजनेसमैन फैमिली से हूँ, तो वो उन्होंने क्या है कि इनको पूत के पैर दिख गए थे उनको, तो उन्होंने कोई घर के बिजनेस में ही सेट कर दिया मुझे, भी इससे पढ़ाई लिखाई तो होगी नहीं। तो तीन से चार साल मैंने वो फैमिली बिजनेस है उसको देखा। तो हनुमानगढ़ की साइड खेती वेती ठीक होती है, तो हम इस इस मतलब कल्चर में है कि यार कुछ नहीं, खान खान वाला दाना तो खेत में हो ही जीसी, तो अपने को पढ़ाई लिखाई करके क्या करना है। तो इस एटीट्यूड के साथ 2015-16 तक करते रहे। और 16 में मेरे एक फ्रेंड का सिलेक्शन हुआ यूपीएससी में, उसको आईआरएस मिला था 2016 के रिजल्ट में। तब उसने, चूंकि मेरा सीनियर रहा ट्वेल्थ में, उसने कहा कि यार RAS IAS exam से क्या है कि आपको सोसाइटी में अच्छी प्रेस्टीज मिलती है, और नो डाउट का सिलेक्शन हुआ तो आपको गांव में कभी जीप पे कभी किसी व्हीकल पे आपके फूल माला डाल डाल के और पूरे गांव में चक्कर लगाते हैं और शहर में पूरा ढिंडोरा पीटते हैं कि इस आदमी का सिलेक्शन हुआ। तो आपको उसको देख देख के यूं लगता है कि यार काम तो ये ठीक है, लेकिन इसके लिए पहले <laughs> आपको दो तीन साल तैयारी करने की पड़े, तो वो तैयारी करने वाला काम ठीक नहीं लगता था, ये इसका कोई सीधा रास्ता नहीं है क्या। तो उस फिर मेरी बात होनी शुरू हुई, उसने कहा कि ये एग्जाम ज़्यादा टफ नहीं है, ये उसने जैसे एक मोटिवेटर आपको मोटिवेट करता है ना, उस हिसाब से उसने मोटिवेट किया। तो फिर मैंने हिम्मत करके 2016 में सर पटवारी का फार्म भरा। तो पटवारी का फार्म भरा और पटवारी उसमें प्री और मेन हुआ था, तो पटवारी प्री में मैं फेल हो गया था। तो पटवारी में प्री में फेल हुआ तो हिम्मत वो जो जैसे तैसे एक दो महीने में हिम्मत बंधी थी वो टूट गई।
लेकिन उसके बाद 2016 में RAS की भर्ती आई हुई थी तो RAS का प्री का फॉर्म भरा मैंने प्री प्री RAS प्री का एग्ज़ाम दिया तो प्री में तुक्के से पास हो गया। तो जब प्री में पास हुआ तो अब जैसे आपके गली मोहल्ले में ऐसे समाचार बनना शुरू हो जाता है कि यार इस गली में एक लड़का है जिसका RAS प्री पास है। मतलब ये भी एक स्टेटस सिंबल था कि RAS प्री पास है इसका। तो मुझे अलग अंदाज में देखा जाने लगा कि इसका RAS प्री पास है। और सोसाइटी ने मुझे उस लोगों में गिनना शुरू कर दिया कि RAS की तैयारी कर रहा है। तो जैसे तैसे करके RAS mains दिया और इंटरव्यू कॉल हुआ तो उसमें पाँच सौ पचानवे रैंक आई। तब यूँ कॉन्फिडेंस हुआ कि ये एग्ज़ाम पास किया जा सकता है। बशर्त मतलब मेरे पीछे के बैकग्राउंड को देखते हुए जिसमें मैंने तीन चार साल पढ़ाई छोड़ दी, ये सब रायता जो मैंने आपको बताया वो बिखेरने के बावजूद मैंने RAS में इंटरव्यू दिया तो मुझे थोड़ा कॉन्फिडेंस आया कि हाँ ये एग्ज़ाम पास किया जा सकता है। फिर रूटीन में दो तीन एग्ज़ाम और दिए, लैब असिस्टेंट दिया, सब इंस्पेक्टर दिया और RAS 2018 दिया। तो 2018 तक साल दो साल में तैयारी ठीक हो गई थी तो वो एग्ज़ाम दिया तब मेरी 97 रैंक आई। फिर मैं अभी एज ए डिप्टी एसपी नीम का थाना में पोस्टेड हूँ। तो उसकी ट्रेनिंग के दौरान 2018 की ज्वाइनिंग आई थी, उस ज्वाइनिंग के दौरान ही मैंने 2021 का प्री और मेंस दिया तो उसमें मेरी सेवेंटी फोर्थ रैंक आई। तो ये बेसिकली इन सब बातों का बताने का उद्देश्य ये है कि आप जब निर्णय लेते हो कि आपने इंजीनियरिंग में बहुत बेहद खराब प्रदर्शन किया तो ये आपकी किसी और की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। आपको पढ़ाने की पूरी कोशिश करते हैं, घर वाले आपको अच्छी जगह भेजते हैं, अच्छी जगह एडमिशन करवाते हैं, लेकिन ये हमारी फेलियर रहता है कि हम ठीक तरीके से कर नहीं पाते। लेकिन आपने जिस दिन ये सोचा, मैंने जिस दिन ये सोचा कि नहीं एक बार RAS का एग्जाम देंगे, तो जो अटमोस्ट लेवल पे या जो सेचुरेशन लेवल पे मुझसे मेहनत हो सकती थी, मैंने ये सोचा था कि उतनी मेहनत करेंगे, उसके बाद सिलेक्शन हो नहीं हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मलाल नहीं रहना चाहिए कि मैंने उस अटमोस्ट लेवल तक तैयारी नहीं की। अगर आपकी सच्चाई ये है कि उस लेवल तक तैयारी हो जाती है तो आपका सिलेक्शन भी हो जाता है। तो इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। Thank you, thank you sir.